हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 10 में discord camera काम नहीं करते तो उसको कैसे ठीक करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको सबसे पहले क्या करना है, discord को क्लोज कर देना है। उसके बाद आपको सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट करने के बाद दोबारा discord ओपन करके चेक कर लेना है। यदि फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेटिंग का आइकन दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे प्राइवेसी दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में यहाँ पे कैमरा दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन आ जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, हमेशा पहले चेक कर लेना है ये ऑन है या नहीं। यदि आपके केस में ऑफ होगा तो सबसे पहले इसको ऑन कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे चेक कर लेना है, यहाँ पे discord के आगे ऑन है या नहीं। यदि मान लीजिए discord ऐप के आगे इस तरह से ऑफ होगा तो आपको क्या करना है, उसको ऑन कर देना है। इसके बाद यहाँ से इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद अब आपको चेक कर लेना है discord में कैमरा काम करता है या नहीं करता है। यदि आपके केस में काम करने लग जाता है तो अच्छी बात है, यदि फिर भी काम नहीं करता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार में आना है। सर्च बार में आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डिवाइस मैनेजर टाइप कर देना है। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा डिवाइस मैनेजर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे कैमरा दिखेगा, आपको क्या करना है, इसको अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, इसके ऊपर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे वेबकैम दिख जाएगा, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, अनइंस्टॉल डिवाइस कर देना है। यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा, इस तरह से विंडो आएगा, यहाँ पे अनइंस्टॉल कर दीजिएगा। इस तरह से डिवाइस को अनइंस्टॉल कर दीजिएगा। अब आपको क्या करना है, इसको यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको यहाँ से सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है। सिस्टम रीस्टार्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से फिर से आपको डिवाइस मैनेजर पे जाना है। यहाँ पे डिवाइस मैनेजर ओपन कर लीजिएगा तो यहाँ पे आपको कैमरा दिख जाएगा। यदि आपके केस में कैमरा नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, एक्सटर्नल है तो आपको यूएसबी से रिमूव करके दोबारा आपको प्लग इन कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आ जाएगा। यदि इंटरनल है फिर भी आ जाएगा, नहीं आता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करके स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंजेस, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है तो यहाँ पे कैमरा दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, discord को ओपन कर लेना है, वहाँ पे आपको चेक कर लेना है जो कैमरा काम नहीं कर रहा था वो काम करने लग जाएगा। इस तरह से इस एरर को आप फिक्स कर सकते हैं। यही आज का हमारा टॉपिक है। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.